जय हिंद। इस वीडियो में लोग pmc fincorp limited कंपनी पर बात करेंगे। इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ चुके हैं, नतीजे काफ़ी शानदार आए हैं, तो उम्मीद है कि आगे कहीं कुछ बेहतर हो। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कैसे रहे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे, फिर उसके ऊपर आगे क्या करना है इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है वो आज यानी कि चौदह फरवरी को हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं। मार्केट कैप आपको पता है तीन सौ दस करोड़ मार्केट कैप इस कंपनी का। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी पेनी स्टॉक में काफ़ी ऊपर की कंपनी है। और शेयर प्राइस आप देखेंगे तो छः रुपये आठ पैसा के आसपास यहाँ पर आज इसकी क्लोजिंग हुई है, क्योंकि इसमें करेक्शन का दौर जारी है और जो लोग को नुकसान हो रहा है वो भी घबरा कर बेच रहे हैं। हालांकि इसके बारे में मैंने हम लोग आगे बात करेंगे, तो इसलिए अभी इसमें शेयर का जो प्राइस है डाउन जा रहा है। अब आइए हम लोग क्वार्टर थ्री के नतीजों के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कंपनी को जो क्वार्टर थ्री में रेवेन्यू प्राप्त हुआ एक सौ इकसठ लाख का रेवेन्यू गेन किया है कंपनी ने, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर टू में सिर्फ एक सौ अड़तालीस लाख का था। और अगर साल भर पहले देखेंगे यानी कि पिछले साल जो क्वार्टर थ्री के नंबर आए थे तो सिर्फ दो सौ तिहत्तर लाख का था। हालांकि आप देखेंगे सालाना स्तर पर रेवेन्यू अभी कम ही है, लेकिन क्वार्टरली स्तर पर इसमें थोड़ा सा बढ़ावा हुआ है, बढ़त हुई है, तो ये अच्छी बात है। अगर एक्सपेंडिचर की बात करें खर्चे की, तो क्वार्टर थ्री में pmc fincorp ने सिर्फ उनतालीस लाख रुपए खर्च किए हैं और यह पिछले क्वार्टर में बत्तीस पॉइंट चार तीन यानी कि बत्तीस लाख तैंतालीस हज़ार था, तथा साल भर पहले देखेंगे तो तैंतीस लाख सड़सठ हज़ार कंपनी ने खर्च किए थे अपने बिजनेस पर। अब आप देखेंगे कि जिस हिसाब से कंपनी के रेवेन्यू बढ़े हैं उसी तरह कंपनी के खर्चे भी बढ़े हैं। यहाँ खर्चा सालाना और क्वार्टरली दोनों स्तर पर बढ़ा है, जबकि रेवेन्यू सिर्फ क्वार्टरली स्तर पर बढ़ा है। अच्छी बात यह है कि कंपनी के खर्चे कंपनी की आमदनी से कम है और ऐसा ही होना चाहिए। अब बात करें पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, तो आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में एक सौ बाईस लाख का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में एक सौ पंद्रह लाख का था और साल भर पहले दो सौ उनतालीस लाख का कंपनी को मुनाफा हुआ था। तो अगर बात करें प्रॉफिट की तो सालाना स्तर पर तो अभी कम ही है, लेकिन क्वार्टरली स्तर पर इसमें भी बढ़त हुआ है। ई पी एस की देखेंगे अर्थात earning per share, earning per share एक शेयर पर साल भर में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो क्वार्टर थ्री में जीरो पॉइंट जीरो दो पैसा है, जो कि पिछले क्वार्टर में जीरो पॉइंट जीरो फोर पैसा था और साल भर पहले देखेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसा था। यानी कि अर्निंग पर शेयर सालाना और क्वार्टरली दोनों स्तर पर नहीं बढ़ा है, इसमें थोड़ी सी कमी आई है। लेकिन अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है पिछले क्वार्टर के मुकाबले बेहतर आया है। इससे उम्मीद है कि कंपनी अब आगे अच्छा कर सकती है। हालांकि कंपनी में अभी हम लोग को क्या करना है इसके ऊपर मैंने डिटेल में एक वीडियो बनाकर डाला हुआ है दो तीन दिन पहले, आप चाहें तो प्ले लिस्ट में जाकर एक स्टॉक एनालिसिस का फोल्डर मिलेगा, उसमें वो वीडियो पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। कंपनी अपनी एन बी एफ सी सेक्टर से जुड़ी हुई है और खासकर कोरोना के बाद इस तरह की जो कंपनियां हैं उनका डिमांड काफ़ी बढ़ा है और कंपनी में पोटेंशियल है। आने वाले समय में यह कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को एक तगड़ा मुनाफा कमा कमा कर दे सकती है, बशर्ते इसमें समय देना होगा। लेकिन वो लोग जो काफ़ी नुकसान होने के चलते घबरा कर बेच रहे हैं, मेरा सलाह है कि थोड़ा होल्ड कर लीजिए, इससे नुकसान में बेचने का कोई फायदा नहीं है। और बाकी जो नए लोग हैं उनके लिए तो कंपनी अपॉर्चुनिटी दे ही रही है, क्योंकि शेयर प्राइस से भी डाउन जा रहा है। आर एस आई जब तीस के आसपास आएगा तब आप बाई कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।